तो BPSC STUDIO में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो हम आ चुके हैं अपने नए वीडियो के साथ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों Artificial Intelligence, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, जो कि आपके बीपीएससी पर्सपेक्टिव से बात करते हैं तो सिक्सटी सिक्स्थ मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, साथ ही सिक्सटी सेवेंथ के भी लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि एक कंटेंट की तरह है। आप इस चीज़ को आप अपने आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं as a new emerging technology है, तो science and technology में इस चीज़ का आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जैसे कि आज जो भी चैनल पर नए हैं तो मैं आपको पहले बता देता हूं कि जो भी मेंस के रिगार्डिंग जो है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो है वो आपको कराया जा रहा है। इन सारी चीज़ की जो क्वेश्चन की जो पीडीएफ वगैरह होंगी, जो भी यहाँ पर आपको टॉपिक्स लिया जाएगा, उन सारे पीडीएफ्स आपको नए चैनल जो बनाया गया है टेलीग्राम ग्रुप पे, वो आप जाकर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर सारे इन सारे टॉपिक्स की पीडीएफ्स वगैरह आपको वहाँ प्रोवाइड कराई जाएंगी। और हाँ, आपकी जानकारी के लिए ये भी बता देते हैं कि वहाँ पर हमने एक प्रोग्राम भी आपके लिए रखा है। जो भी स्टूडेंट सिक्सटी सिक्स में या तो उनके मार्क्स पाँच छः नंबर कम भी हैं तो भी वो ज्वाइन करें, और जो सेफ़ हैं उनको तो बिल्कुल ज्वाइन कर लेना चाहिए, कहीं पे भी आप करें। लेकिन यहाँ पे आपके लिए बहुत ही मिनिमम प्राइस में सिक्स जी एस वन का और जी एस टू का तीन तीन टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड कराया जाएगा। बहुत ही बेनिफिशियल होगा आपके लिए आंसर राइटिंग के लिए, और प्लस में साथ में आपको हिंदी का एक टेस्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाए, क्योंकि अब एग्ज़ाम की डेट अब आने वाली है, मतलब नेक्स्ट एक दो दो मंथ आपके पास है ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, फैब का ये अब फैब भी ज़्यादा समय है नहीं, तो जल्द से जल्द जहाँ पे भी है, अगर आपने नहीं तैयारी शुरू की है तो जल्द से जल्द कर देना चाहिए, और टेस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप आंसर राइट करें। ठीक है, तो वो आप वहाँ से जुड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसको कंटिन्यू करते हैं। Artificial Intelligence क्या है? What is artificial intelligence, what are its application और what type of challenges are associated with its, इसके साथ चैलेंजेस क्या क्या हैं, आपको इसको एग्जामिन करना है। ठीक है, अब बात करते हैं इसमें आपको लिखना क्या क्या है। तो पहले तो आप Artificial Intelligence के बारे में ज़रूर बात करें, इसकी एप्लीकेशन क्या है, अभी के ज़माने में ये क्या, इसकी बातें क्यों हो रही है इतनी। ठीक है, चैलेंजेस क्या क्या हैं अभी, क्योंकि ये न्यू इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है तो इसके साथ बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं हमारे समाज को बदलने की, इसके अंदर बहुत ही पॉसिबिलिटीज़ है। ठीक है, Artificial Intelligence तो क्या क्या इसमें चैलेंजेस आ सकते हैं और क्या ये जीडीपी ग्रोथ में कहीं पे भी क्या इसका रोल होगा, ऐसा ऐसा मतलब सारे चीज़ को आपको देखना होगा। चलिए, artificial intelligence is ability of a computer program और a machine to think and learn and act accordingly. इसका मतलब क्या है कि Artificial Intelligence एक बेसिकली एक टेक्नोलॉजी है, ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और मशीन के द्वारा, मतलब या तो कंप्यूटर मशीन्स के थ्रू या रोबोटिक्स या कुछ भी, उसके अंदर ऐसी क्षमता डाल देना, ठीक है, by technology, use of technology, think करने की कैपेबिलिटी उसके अंदर हो, लर्निंग सीखने की कैपेबिलिटी हो, और उसके अनुसार डिसीजन लेने की, उसके अनुसार एक्ट करने की जो कैपेबिलिटी किसी के मशीन के अंदर आ जाती है तो उसको हम बोलते हैं Artificial Intelligence बेस्ड मशीन है, ठीक है। It is also a field of study which try to make computer smart. ये तो कंप्यूटर का वर्क ही हुआ। They work on their own without being encoded with command, मतलब इसमें कोई कमांड नहीं होता है, बस वो कैसे वर्क करते हैं उसके अंदर सीखने, लर्न करने की और थिंक करने की क्षमता आती है। वो बाई कैसे एक्ट, बार बार प्रैक्टिस से, बार बार उसको एक्टिव मोड पर डाल के, मतलब ह्यूमन इंटरेक्शन करते करते कि कैसा ह्यूमन थिंक करता है, उस तरह का बिहेवियर यहाँ पर यहाँ पर उस चीज़ को कैच करता है, ठीक है। Artificial Intelligence, जैसा कि अभी हम लोग चर्चा करेंगे अभी कौन-कौन सा मशीन आपने देखा होगा, ठीक है। Artificial Intelligence means a machine which mimic and copy the human cognition, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ पर कि जो ह्यूमन की जो कैरेक्टर है ना, उसको वो कॉपी करने की जो क्षमता जिसके अंदर है, उसी को हम लोग बेसिक एक सिंपल लैंग्वेज में आपको समझने के लिए, ठीक है, कि ह्यूमन बिहेवियर को कैच कर ले, मतलब जैसा सोच कर किसी चीज़ को एक्ट करना, तो ये चीज़ ह्यूमन का कैरेक्टर ही है ना, तो वो चीज़ बातें आती हैं, तो वो इंटेलिजेंस जो है Artificial Intelligence की बात है। Artificial Intelligence make it possible for machine to learn from experiences. अभी जैसे हमने बताया कि वो धीरे धीरे सीखते हैं, प्रैक्टिस, लॉट ऑफ प्रैक्टिसेस, जैसे उस उनके अंदर फीड करते हैं कि हमको कुछ क्वेश्चन पूछना है, तो वो धीरे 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 और भी एक्यूरेट होते चले जाते हैं उसकी एक्ट पर, ठीक है। Make it possible for machine to learn from experience, जैसे जैसे उनका एक्सपीरियंस होता है वो और बेहतर होते चले जाते हैं। Adjust to new inputs and perform human like task. अब अगर इस तरह की बात अगर आती है तो आप इसके आंसर से, मतलब जो इसके डेफिनेशन है वहीं से आप इस चीज़ की एप्लीकेशन को खुद से हम डिफाइन कर सकते हैं कि अगर उसके अंदर ह्यूमन लाइक कैरेक्टर्स आ जाते हैं तो हम उसको कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। एक रोबोटिक्स के अंदर तो माइंड में तो बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगे अगर हम अपने से थिंक करते हैं तो, जैसे हम डिफेंस वर्क में लगा सकते हैं, रोबोटिक्स अगर है तो हम कहीं ऐसे डेंजरस जो जहाँ पर ह्यूमन की जो दिक्कत हो जाती है कि कहीं उनकी लॉस हो जाती है, ह्यूमन लॉस हो जाती है जहाँ पर, तो ऐसे ऐसे जो अ, मतलब डीपनिंग सिचुएशन जो होती है ना, उस जगह पे हम इस चीज़ को लगा सकते हैं। जैसे कोल माइनिंग वगैरह हो गया तो वहाँ Artificial Intelligence बेस्ड रोबोटिक्स वगैरह को यूज़ करके वहाँ चीज़ खनन वगैरह का काम जो होता है, माइनिंग वगैरह, वहाँ लगा देंगे, तो इससे ह्यूमन का लॉस जो होता है वो नहीं होगा। तो बहुत सारा चीज़ हो गया, ठीक है, स्पेस में हो गया, डिफेंस में हो गया कि हम वहाँ ऐसा चीज़ लगा दी जहाँ पे सिर्फ वहाँ पे नहीं बैठ कर वहाँ पे जो गश्त लगाने का काम करते हैं तो वो भी इनको दे सकते हैं, ऐसा लगा कर कर सकते हैं। तो बहुत सारी थिंकिंग में आ रही होगी क्या क्या हो सकता है, ठीक है। Using this technology computer can be frame to be accomplish specific task by processing large amount of data and recognising pattern in the data. ये सब सिंपल बात से जो था यहाँ तक आप समझ सकते हैं, ये थोड़ा बहुत आपके लिए बता दिया गया, यहाँ तक आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, ठीक है, ह्यूमन लाइक टास्क, ठीक है।
बात करते हैं थोड़ी सी और इसमें एप्लीकेशन से पहले, तो जैसा हमने बताया कि कैसा कैसा सोच सकते हैं अगर आपको ध्यान नहीं आ रहा है, तो एक चीज़ और यहाँ से देख सकते हैं इसको सिंपल मीनिंग में एक और चीज़ यहाँ से कि एबिलिटी ऑफ कंप्यूटर और machine to act like human, human की तरह एक्ट कर रहे हैं in the field of perception, thinking, decision making, E T C, ठीक है। Artificial intelligence based machine work on their own, ये सब चीज़ हमने करा दिया है। आप देख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं वहाँ दोनों की जगह पे, ठीक है। तो आपके लिए दो यहाँ पे मैंने दे दिया है। John McCarthy as is known as the father of the artificial intelligence. John McCarthy जो हैं उनको फादर ऑफ Artificial Intelligence मतलब इसके जनक कहे जाते हैं, ठीक है। There are two subset of A I, कौन कौन हो गया, एक हो गया डीप लर्निंग, एक डीप लर्निंग का कॉन्सेप्ट आता है एआई में, ठीक है। और ये किस पे बेस होता है, इट यूजेज मशीन लर्निंग, ठीक है। मशीन लर्निंग क्या हो गया, दो इसमें जो सबसेट है, तो मशीन लर्निंग में आता है it uses algorithms and learn from it also to determine and perception. जो परसेप्शन बनता है माइंड में कि हाँ वो ऐसा है, वो ऐसा है, वो इस तरह का हमको डिमांड होता है जिस तरह का, तो माइंड में एक परसेप्शन आ जाती है ना, तो ये सब जो क्वालिटीज़ इसके अंदर आती है वो मशीन लर्निंग के थ्रू आती है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कैसा इसका सबसेट है। तो पहले तो Artificial Intelligence हो गया, उसके अंदर बात करते हैं तो मशीन लर्निंग, ठीक है, और उसके अंदर बात आती है तो सबसे अंदर हो गया डीप लर्निंग, मतलब मशीन लर्निंग के अंदर का कॉन्सेप्ट है डीप, डीप लर्निंग, ठीक है। चलिए ये दोनों में से देख सकते थे, ठीक है दोस्तों। अब चलिए ये तो हो गया, अब एप्लीकेशन पे बात करते हैं। जैसा कि हमने बताया कि आप उस तरह भी सोच सकते हैं। A I automates repetitive learning and discovery through the data, but A I is different from hardware driven. ना इसमें कोई हार्डवेयर लगा रहता है, ना कोई रोबोटिक ऑटोमेशन होता है, ये जस्ट एक्सपीरियंस से लर्न करते हैं। Instead of automatic manual task, A I perform frequent high volume computerise task reliably and without with figure fatigue, ठीक है। आराम से कोई चीज़ को करने में सक्षम है एआई परफॉर्म जो करता है ये, ठीक है। Heavy heavy task, heavy heavy calculation बहुत ही ईजी वे में कर देता है, ठीक है, ठीक है। दूसरा देख सकते हैं एरर रिडक्शन। जैसा कि हमने बताया कि जैसे जैसे ये काम करता चला जाता है तो इसकी एरर रिडक्शन हो जाती है, जितनी एरर के चांसेस बनते हैं वो बहुत ही मिनिमम हो जाते हैं। अब आपको जो मैंने बताया था कि क्या एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है अभी। Artificial intelligence help in reducing the error and chance of reaching accuracy with greater degree of precision is possible, ठीक है। बहुत हाई डिग्री ऑफ प्रिसीजन आपको मिलेगा कि एक्यूरेसी जो होगी ना वो धीरे धीरे जो इस तरह वर्क करता है वो और ही मजबूत होता चला जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल क्या है हमारा इंटरेक्शन एलेक्सा के साथ। एलेक्सा हमने सुना होगा कि गाना वाना सुनने के लिए हम लोग बोलते हैं Alexa hey play this song, Alexa search this one, ऐसे ऐसे करके लिखते हैं ना। गूगल सर्च हो गया, गूगल फ़ोटोज़ हो गया, गूगल असिस्टेंट हो गया, तो ये सब जो चीज़ है ना, ये एआई बेस्ड है। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये वर्क कैसे करता है, उसको कैसे इतना चीज़ पता चल जाता है, वो कैसे जान जाता है कि हम जो सर्च करना चाहते हैं उसको कैसा कैसा कैसे नॉलेज उसको हम देना है, ठीक है। तो वो एक आदमी की तरह ना बिहेव कर रहा है कि वो मुझसे बात कर रहा है, हम अलेक्सा से चैट कर सकते हैं, है ना। तो वो उसी तरह एक्ट करता है, हम क्या पूछना चाहते हैं उसको एक्ट करना, तो ये एआई बेस्ड फंक्शनिंग करता है, ठीक है। तो all are based on deep learning, ये जो है ना, ये डीप लर्निंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ होता है। They keep getting more accurate the more we use them, जैसे जैसे हम लोग उसको ज़्यादा यूज़ करते चले जाते हैं वैसे ही वैसे ये एक्यूरेसी की तरफ भी बढ़ता है, ठीक है। डेली एप्लीकेशन में बात करते हैं तो computed method for automated reasoning, learning and perception have become a common phenomena in our daily life, ठीक है। डेली एप्लीकेशन में ईजिली तौर पे ये सब है, जो हल्का फुल्का जो काम जो वगैरह है वो सारा ये डेली एप्लीकेशन में आ जाएगा, वो भी ईजी हो जाएगा एआई के थ्रू। डिफ़िकल्ट डेटा एक्सप्लोरेशन, जैसा कि हमने बताया था कि स्पेस मिशन वगैरह हो गया, ये से ये फ्यूल एक्सप्लोरेशन हो गया, कोल कोल जो माइनिंग वाला है वहाँ पे उसको एक्सप्लोर करना वो वाला टाइप का हो गया, तो बहुत ही ईजी वे में वहाँ पे डेटा कलेक्शन हो सकता है। बहुत सारा जैसा कि हमने बताया कि उसको आप प्लेस कर सकते हैं उस एरियाज़ में, तो वहाँ से ह्यूमन लॉसेस वगैरह कम हो सकते हैं। तो AI and science of robotics can put it use in mining, fuel exploration process and also in space mission, ठीक है। तो यहाँ हम यूज़ कर सकते हैं। डिजिटल असिस्टेंट मिल जाएगा, ठीक है, as personal health care assistant मिल जाएगा। अगर हम किसी उस जो रोब जो एक रोबोट तैयार कर देंगे वो ऐसा एआई बेस्ड होगा, तो क्या क्या डिमांड है एक पेशेंट की, तो हाँ आदमी का जो है कहीं कहीं बहुत लोगों को दिक्कत होती है, तो ये एआई बेस्ड है, इसके लिए वर्क कर देगा कि ठीक है आपको ये दवाई खानी है, ये ये करना है, ये करना है, तो सारा चीज़ का ध्यान ये एआई रोबोट कर लेगा। तो AI application can provide personalised medicine and x-ray reading, ठीक है। Personal health care assistant can act as life coaches reminding you to take pill. ये बेसिक एग्जांपल है एक सिंपल मीनिंग में, एक्सरसाइज और इक्वेट हेल्दियर, ठीक है, हेल्दियर आपको रखने में बहुत ही सक्षम रहेगा। इस तरह का अगर एक्ट करता है, आपके लिए ध्यान देने वाला हो गया, आपके लिए personal health care service provide करा रहा है, असिस्टेंटशिप प्रोवाइड करा रहा है, तो यहाँ पर ये इस फील्ड में भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। फिर बात करते हैं इम्प्रूव डिफेंस सिस्टम, जैसे हमने आपको बताया कि डिफेंस भी यहाँ पे से सही होगा। तो अगर आप उस चीज़ के बारे में आप सिर्फ ना डेफिनेशन से ही आप समझ सकते हैं कि इसकी एप्लीकेशन क्या-क्या हो सकती हैं, ठीक है। तो नहीं भी ध्यान हो रहा है तो डेफिनेशन से आप उसके एप्लीकेशन की तरफ जा सकते हैं, या उसकी जो, क्योंकि ये नई टेक्नोलॉजीज़ हैं, ये हो गई आपको बायोटेक्नोलॉजी हो गई, तो ये सब जो नई टेक्नोलॉजी है ना, तो वहाँ पे अपार संभाव संभावनाएँ हैं, ठीक है, पॉसिबिलिटीज़ जो हैं बहुत सारी हैं कि क्या-क्या उस फील्ड में हो सकता है। तो वही है डिफेंस वाले सेक्शन जो सेक्शन है वो यहाँ पे बात करते हैं। तो after installing AI with the defence weapon act as a strong defence system, बिल्कुल करेगा कि नहीं करेगा? अगर कोई चीज़ आ रही है, मिसाइल वगैरह आ रही है, तो एक रेंज हम अगर फिक्स कर देते हैं कि इस रेंज में कोई आ, जो डिफरेंट टाइप की जो है एक्टिविटी एक्टिविटीज़ हो रही है जो कि अनफेमिलियर है पहले उस कंडीशन से, तो उस चीज़ को रिकॉग्नाइज करके उसका रिटेलिएट कर देगा, तो ये डिफेंस सिस्टम को मजबूत करेगा ना। तो ये चीज़, ये इंसान का वहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगा कि वहाँ पे कोई गश्त लगा रहा है, देख रहा है, ऐसा कुछ नहीं दिक्कत होगा। Need to no break, need कोई ब्रेक इसको तो लेने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि मशीन बेस्ड है, ठीक है। Machine unlike human do not require frequent break and refreshment, ये तो नॉर्मल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। Ability to take right decision, बिल्कुल यहाँ पे जैसे जैसे वो अपना समय लेते रहेगा वैसे वैसे बहुत ही मजबूत हो जाएगा, मजबूत होता चला जाएगा किसमें, राइट डिसीजन लेने के चक्कर में, ठीक है। एक चीज़ कॉन्सेप्ट में देख सकते हैं, एआई चैटबॉट बहुत ही बेस्ट एग्जांपल है। सारे कंपनी, बहुत सारी कंपनीज अगर आप देख रहे होंगे, बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले हो गए, बैंक बैंकिंग सिस्टम में हो गया, किया हो गया, दिशा हो गया, आपने सुना होगा ये सब, ठीक है। आईआरसीटीसी का जो अपना बना हुआ है उसका सुन सकते हैं आप। तो इसका ये एआई बेस्ड चैट चैटबॉट होता है। वहाँ पे आपको बैठने के लिए वहाँ असिस्टेंट मतलब कोई बैठा नहीं रहता है, वो कौन कौन सी आपकी परेशानी है कि मेरे पैसे इतने कट गए, ये हो गया, तो बहुत सारा जो चैटबॉट है वहाँ पे वो उस चीज़ को अपने से थिंक करके वहाँ पे आपको सोल्यूशन देता है, प्रोवाइड कराता है। तो ये बेस्ट एग्जांपल आपको देखने को मिल जाएगा आपके हाथ में, आपके जो मोबाइल में है वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आ, किसी कंपनी वगैरह हो गया, कोई बैंकिंग सिस्टम है, अगर ऑनलाइन आप चला रहे हैं तो वहाँ पे उसके चैट बॉक्स बोट्स वगैरह से आपको समझ में आया कि वो एप्ली वो जो बेस्ड है ना वो किस पर बेस्ड है, Artificial Intelligence पे। डिसएडवांटेज भी अगर आपसे बात की जाए, अगर खुले दिमाग से थोड़ा आप सोचेंगे तो इतना आप देख रहे होंगे तो इससे क्या हो रहा है, रोबोटिक्स अगर एआई बेस्ड इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हो रही है तो एक चीज़ तो साफ दिख रही है कि हाँ इन्वॉल्वमेंट हो रही है, तो क्या वहाँ पे कमी होगी, तो वहाँ पर बेरोज़गारी की समस्या ज़्यादा आ सकती है, क्योंकि अगर ये सब ज़्यादा सब ज़्यादा वर्क वगैरह उधर करने को मिलेगी तो बेरोज़गारी की समस्या ज़्यादा उत्पन्न हो सकती है, ठीक है। एक्सपेंसिव होगा क्योंकि न्यू टेक्नोलॉजी है तो रिसर्च वगैरह के लिए बहुत सारे पैसा वगैरह की ज़रूरत है, क्योंकि अभी नई टेक्नोलॉजी है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ है, तो रिसर्च की बहुत अभी संभावनाएँ हैं कि क्या क्या हम किस फील्ड में बात कर सकते हैं, कहाँ कहाँ सोच सकते हैं, तो एक्सपेंसिव है अभी ये, ठीक है। The overall cost of implementing an AI machine is huge, only a few can make use of it. अभी तो ये नया है ना, तो अभी आएगा, अगर इस चीज़ को इम्प्लीमेंट होता है तो नए बहुत ही ज़्यादा या तेज़ दाम में बिकेगा ये भी, उस उस तरह का कोई अगर मटेरियल तैयार होके आता है ह्यूमन के लिए भी तो ठीक है, ह्यूमन ईज़ के लिए। डिपेंडेंसी ओवर मशीन हो जाएगा, हम ज़्यादा ही डिपेंड होने लग जाएंगे बहुत, तो इस इससे बहुत सारी बीमारियां भी होंगी हमें, कोई मोटापा का शिकार हो जाएगा, कोई एक्सरसाइज नहीं कर पाएगा, कोई क्या नहीं कर पाएगा, सारा चीज़ डिपेंडेंसी होगी। हम हाथ उठा उंगली से या कोई मशीन को अपना या अपने हाथ में आपके सब चीज़ होगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आप बैठे रहेंगे, नया नया चीज़ आपके सामने से सब कुछ होता चला जाएगा।
ठीक है। तो डिपेंडेंसी आ जाएगी, आप उस पर डिपेंड होना ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। इंक्रीज अनएम्प्लॉयमेंट, अब हमेशा का जो सपोर्ट मिलेगा चौबीस इंटू सेवन का एआई का सपोर्ट, तो ह्यूमन को क्यों लोग वहाँ प्रेफर करेंगे, एआई बेस्ड को ही टांग लेंगे, ठीक है। एक ही बार में होएगा, पूरा चौबीस घंटे का शिफ्ट हो जाएगा इनका। ह्यूमन को तो आपको आठ घंटा या नौ घंटे का ड्यूटी वगैरह प्रोवाइड करना होता है, तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी क्योंकि प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, एआई बेस्ड मशीन वगैरह को, ठीक है। Human job will soon be replaced by the machine in the future, ठीक है। तो ये सब थोड़ा चैलेंजेस हैं। Restricted work, machine can not think creatively, क्योंकि वो इतना बड़े लेवल पे नहीं सोच सकता है, क्योंकि ह्यूमन की जो अपनी जो ब्रेन है, उसकी कैपेबिलिटी है, वो मतलब अथाह मानी जाती है कि वो बहुत कुछ सोच सकता है, उतनी यहाँ नहीं है। वो एक लिमिटेड सोर्स की तरह है जो उसको फीड किया गया है, जिस चीज़ पे वो एक्ट करता है, उसको जितना लोग सोचते हैं धीरे धीरे वो एक्ट करता है, तो उसकी जो है ना सीमाएं अलग होती हैं एक मशीन की, वो उतना नहीं पहुंच पाएगा जितना हार्ड डिसीजन वगैरह हमको लेना है। तो वो एक ना एक ही पैटर्न पे वो चलना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि जैसा जैसा हम बोले हैं कि जैसे ये अलेक्सा है तो उसी पैटर्न पे वो वर्क करता है ना, कि बार बार हम एक चीज़ डाल रहे हैं कि ये चीज़ कहाँ है, वो चीज़ कहाँ है, तो उसका एरिया लिमिटेड है, उतना ही कि फेज में वो अपना डिसीजन मेकिंग करता है, जबकि ह्यूमन के साथ ऐसा नहीं है। तो ये चीज़ यहाँ थोड़ा प्रॉब्लम है एआई के साथ आएगी, ठीक है। तो क्रिएटिविटी नहीं होगी, वो एकदम घिसा पिटा वाला चीज़ स्टार्ट कर देगा अपना। Increase risk of cyber threat, अगर इस तरह का बात है, अगर सब जगह यही सब एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी यूज़ होने लग जाए तो आपको पता तो है ही, हैकर एक से एक बैठे हुए हैं, हैक तुरंत कर लेंगे। यहाँ तक तो कि आपके प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए के प्रेसिडेंट को का जो है ट्विटर अकाउंट हैक हो जाता है, हमारे देश के लोगों का भी हैक हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि साइबर थ्रेट वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो जाएगी। अगर टेररिस्ट उस तरह के हो तो साइबर अटैक होने के चांसेस हो जाएंगे, ठीक है, साइबर थ्रेट बढ़ सकता है। अब ये सब चैलेंजेस थे, तो इनको चैलेंजेस को दूर कर कर ही हमें आगे बढ़ना होगा, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ बहुत हैं। थोड़ी ये पॉसिबिलिटीज़ की बात कर लेते हैं। ये रिसेंट एग्जांपल अभी देते हैं कि अभी आपने देखा होगा मानव रोबोट वगैरह 2014 की बात है। Manav robot, the first humanoid robot which was developed by Diwakar Vyas in the laboratory of ASAT training and research institute 2014 में। तो ये रोबोट बनाया गया था, किसके लिए था, फर्स्ट ह्यूमनाइड बेस्ड, ये एआई बेस्ड था, ठीक है। केपी बोट आपने सुना होगा, केरला में जो है एसआई का, ये 2019 का बात है, ये भी बहुत चर्चे में रहा था। किनरई केरल का जो है CM Pinarayi Vijayan inducted humanoid robot KP bot. Gender क्या था, ये फीमेल रोबोट थी जो एसआई के पद पे इनको नियुक्त किया गया था, ये भी एआई बेस्ड थी। आप समझ रहे हैं कि अगर इनको एसआई का पद दिया जा रहा है, इसका मतलब क्या है, उनकी सोचने की क्षमता, ये चीज़ करने की क्षमता, उनको एसआई का पद दिया हुआ है वहाँ पे, ठीक है।
तो यहाँ से भी समझ सकते हैं आप कि वो अगर कोई चीज़ आ रही है, एफ I F I R लिखाना है वगैरह है, तो ये बेसिक फंक्शन के लिए वो रेडी है, ठीक है। तो ये ए आई बेस्ड था उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में, ये रिसेंट में है। रश्मि का नाम आपने सुना होगा, सोफिया जो है, ठीक है, हांगकांग बेस्ड, आपने सऊदी अरबिया में आपने देखा होगा इसका प्रदर्शन वगैरह लगा हुआ था। तो उसी के बेस पे रंजीत श्रीवास्तव ने रांची की जो है, उन्होंने सोफिया के ही मॉडल पे रश्मि को बनाया हुआ है। Social humanoid robot developed by the Hong, ये सोफिया के लिए बताया जा रहा है कि हांगकांग बेस्ड कंपनी ने बनाया था सोफिया को। तो ये उसके मॉडल पे क्या बनाया गया है, रश्मि, किसके द्वारा, रंजीत श्रीवास्तव के द्वारा, which can speak Hindi, Bhojpuri, Marathi along with English. It is India's first lip syncing, ये इंडिया का पहला है लिप सिंकिंग। जो होता है ना कि रोबोट अगर सिंपल देखते हैं आप तो ये होठ वगैरह वो चला नहीं होती है, बस ऐसे ही जो रिएक्शन होता है वो अंदर से आती है, ठीक है। लेकिन इसको फर्स्ट रोबोट है जो लिप सिंकिंग के साथ है कि अगर वो कुछ बोल रही है कि हेलो I am रश्मि, तो उनके होंठ भी सिंक हैं उससे, तो उनके होंठ भी हिल रहे हैं उसी तरह से। तो ये पहला रोबोट है रश्मि। वो यूजेस क्या linguistic interpretation, AI, visual data and facial recognition system इसमें लगा हुआ है, ठीक है। थोड़े रिसेंट में क्या क्या चीज़ें आई हुई हैं और क्या कहाँ कहाँ वर्क करना चाहिए, आप इतना पे भी कर सकते हैं क्लोज वगैरह, ठीक है। ये रिसेंट वगैरह थोड़ा सा आप देख सकते हैं। ये एक सेकेंड, कोविड नाइन्टीन का भी जो समय चल रहा था, ये थोड़ा आप अपने से यहाँ पे नोट्स मेकिंग कर सकते हैं, क्या क्या आपको इंक्लूड करना है, क्या क्या नहीं करना है, बाहर बाकी बाहर से भी आप देख सकते हैं, ठीक है, आपके नॉलेज के लिए ये थी, ठीक है। COVID nineteen has accelerated the evolution of the way work is designed or delivered. Many companies and uh, countries experimentally with innovation, experimenting with innovation using emerging technologies such as artificial intelligence. जितना कंपनीज वगैरह हैं अपने देश के, गवर्नमेंट भी इस पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है क्योंकि इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है। तो reimagining their business up operating models, making themselves more agile, flexible and responsive, क्योंकि इसमें अपार बोले है ना कि अपार क्षमता है इसमें। तो सभी लोग जब कोविड नाइन्टीन का जिस तरह का सिचुएशन आया तो डिपेंडेंसी आपको पता होगी कि, कि ज़्यादातर डिपेंडेंसी जो हो गई डिजिटल डिपेंडेंसी डिपेंडेंसी सॉरी बढ़ी हुई है, है ना। तो ये भी एक अच्छा है कि जो डिजिटल इंडिया जो प्रोग्राम हर सरकार ने स्टार्ट किया हुआ है, तो इसका रोल किसमें कब देखने को मिला, अभी जो कोविड का एरा था, तो इस समय जो वर्क फ्रॉम होम वगैरह कॉन्सेप्ट है, ये सिर्फ हम कब देख पा रहे हैं, जब हमारे पास डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह बहुत मजबूत है। तो ये हमारे लिए पॉजिटिव साइन है। तो आप डिजिटल इंडिया या प्रोजेक्ट रिलेटेड अगर बात होती है तो इन चीज़ों का आप ज़रूर बताएंगे कि हाँ कोविड नाइन्टीन के समय में भी हमें किस चीज़ की पॉजिटिविटी मिली। डिजिटल इंडिया का जो है इंफ्रास्ट्रक्चर जो तैयार है भारत के लिए, जो दो तीन साल में जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुए हैं, तो वो चीज़ें हमें कोविड नाइन्टीन के समय में बहुत ही बेहतरीन तौर पे देखने को मिली है ना। तो ये हो गया यहाँ पे कंप्यूटर लिटरेसी में बात अगर आती है इस तरह का क्वेश्चन, तो यहाँ से आप डील करके इसको बता सकते हैं।
Currently AI adoption in India is primarily driven by the large global technology conglomerates जो है selected startup and G I C G C C ऐसे करके जो बात कर लेते हैं। सिंपल बात करते हैं कि बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विस इसको यूज़ कर रही है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं फार्मा एंड हेल्थ केयर वाले में देख सकते हैं तो हैदराबाद में स्टार्टअप लिया गया था किस चीज़ को लेकर, AI powered low low cost ventilator बनाया है इन्होंने, ठीक है, AI based that can capture patient information to make medical intervention. तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि एआई बेस्ड है कि वो पेशेंट की सिचुएशन को देखकर वहाँ पे उसकी जितनी डिटेल्स वगैरह है वहाँ पर उसको प्रोवाइड करा देता है, ठीक है। सिमिलरली मुंबई बेस्ड में स्टार्टअप एक हुआ है, क्या है एआई बेस्ड पर कि चेस्ट एक्सरे टू आइडेंटिफाई क्या है लंग्स में, क्या है extent of infection in lungs and with the help and help in tuberculosis detection है, ठीक है। ये हुआ है मुंबई वाला। तो ये दोनों एग्जांपल आप दे सकते हैं बेसिक रिसेंट में कि फार्मा और हेल्थ केयर वाला सेक्टर सेक्शन हो गया, बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्शन में हो गया, ठीक है। मतलब अब देखा जाए तो सारा सेक्शन इस चीज़ को यूज़ करने के लिए अब उतारू है, ठीक है, कि अब मुझे हाँ हम लोग को भी थोड़ा एडवांस होना होगा, ठीक है। एग्रीकल्चर में भी बात कर सकते हैं तो ऐसा देख सकते हैं कि क्या क्या मॉनिटर हो सकता है, कब बारिश होती है, वो ऑटोमेटिकली आपको फार्मर्स के मोबाइल के डेटा में आपको आ जाएगा कि हाँ अब आप यूज़ कर सकते हैं, इस क्रॉप को यूज़ करना चाहिए, ये करना चाहिए। ये सारा चीज़ आपको एआई बेस्ड टेक्नोलॉजी से आपको मोबाइल पे ही डेटा वगैरह प्रोवाइड हो जाएगी। तो एग्रीकल्चर फील्ड में भी ये ईजी, मतलब आप सब सही है। कहाँ फोकस करना चाहिए गवर्नमेंट को, तो clear central strategy policy framework, यहाँ देख सकते हैं नेशनल स्ट्रेटजी फॉर इंटेल जो है Artificial Intelligence नीति आयोग के द्वारा जून 2018 में ये स्टार्ट किया गया है, which is focused on inclusive A I A I for all, artificial intelligence for all and the new education policy में भी इसकी बात की गई है, which addresses the need of inculcate A I in curriculum are the right strategic step in the direction to encourage the core and applied research. आपको पता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी को भी अब लागू किया जा रहा है, ठीक है। तो इसमें भी इस चीज़ का जिक्र है कि एआई को कैसे हम बढ़ावा दें और कहाँ कहाँ इस चीज़ को सिलेबस वगैरह में डाला जा रहा है, ताकि लोग में रिसर्च की, लोगों के अंदर इंटरेस्ट वगैरह जगे कि लोग इसके प्रति सोचना वगैरह स्टार्ट करें, ठीक है। However in A I adoption in India can accelerated through the formation formulation for more focused policy related to the innovation, for example patent control and security वगैरह, ठीक है। तो मोर इनोवेशन चाहिए, इस पर रिसर्च की ज़रूरत है, सरकार इस पर ध्यान दे रही है। कोविड नाइन्टीन हैज़ एक्सेलरेटेड, एक एक चीज़ और यहाँ पे टॉपिक मुझे मिला था, ये आप देख सकते हैं यहाँ से, ठीक है।
ये चीज़ आप थोड़ा सा मेंशन कर सकते हैं, सॉरी, ये चीज़ अभी आपको दे दे रहे हैं यहाँ से, आप इसमें से आपको जो पॉइंट्स अच्छे लगे दे सकते हैं, लेकिन एक पॉइंट ये आप ज़रूर ऐड कर सकते हैं फिर से, sorry. According to the report of NASSCOM, NASSCOM का जो रिपोर्ट आया था ये देख सकते हैं, data and artificial intelligence could potentially add four fifty to five hundred, चार सौ पचास से लेकर पाँच सौ बिलियन यूएस डॉलर, है ना, इंडियाज़ का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी में वो सब, वो मतलब ऐड ऑन करेगा 2025 तक, and drive India's economic growth. और जो हमारा ये है कि 25 कितना है, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनने का सपना भी यहाँ से पूरा होने को दिखता है, तो उसके लिए भी आप यहाँ से जोड़ सकते हैं इससे लोग लेकर, ठीक है। तो Artificial Intelligence कहाँ तक आप देख सकते हैं कि कहाँ इसका मतलब पॉसिबिलिटीज़ कितनी है, कैसे हमें यूज़ करना है, क्या क्या चैलेंजेज है, हमने सारा चीज़ देखा। तो आप इसके हिसाब से आप अपने से आंसर भी तैयार कर सकते हैं। अगर आपको आंसर वगैरह राइट करना है तो कृपया करके आप टेलीग्राम चैनल न्यूली मेड है, वहाँ पर आप चैनल से जुड़ सकते हैं, वहाँ आप डेली आंसर राइट कर सकते हैं। हाँ, लेकिन सिंसियर वे में आप ज़रूर करें, आपके लिए सही होगा। और आप टेस्ट से जुड़ना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम में पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, या आपको ये लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप मेल पर आपका बात कर सकते हैं, street walk double zero seven at the rate of Gmail dot com, ठीक है, street walk double zero seven at the rate of Gmail dot com. चलिए ठीक है दोस्तों, फिर चैनल के साथ बने लगे रहे, मतलब जो भी नए हैं कृपया करके चैनल के साथ ज़रूर से ज़रूर जुड़े। और आपको सिर्फ मेन मेन टॉपिक्स वगैरह जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो आने के चांसेस जिसके ज़्यादा हैं, जैसे आईआर का सेक्शन हो गया, पॉलिटी के सेक्शन हो गया, सारा वो चीज़ आपको कराया जाएगा, कराते जा रहा है यहाँ पे, आप देख सकते हैं जाके वीडियोज़ में, और रेगुलर वे में ये चलाया जा रहा है, ठीक है। तो आप इसे जोड़ सकते हैं। Thank you so much for watching.